प्रणाम दोस्तों, मेरा नाम है Dev Siingh. नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं कि आपको minoxidil का प्रयोग करना चाहिए या फिर hair Serum का। मेरे पास है इंटास कंपनी का morr f 5%। इसके बारे में ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, आप चाहे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख सकते हैं, पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी, unboxing भी मिल जाएगी और minoxidil का किस तरीके से काम करता है minoxidil, वो सारी डिटेल आपको उसमें मिल जाएगी। ये है मेरे पास एक्स गेन hair Serum, ये सिप्ला कंपनी का है, 50 एम एल है। ये इंटास कंपनी का है, 60 एम एल है। इसको एक एम एल यानी कि वन एम एल पर डे लगाना होता है, सूखे बालों में लगाना होता है और hair Serum को भी हमेशा सूखे बालों में ही लगाना होता है। दोनों का अपना काम है, हेयर रीग्रोथ करते हैं, लेकिन अब लोग कंफ्यूज रहते हैं कि हमें minoxidil का प्रयोग करना है या फिर hair Serum का। क्या फ़र्क है मैं आपको बता देता हूँ। minoxidil से जो रीग्रोथ होती है हेयर की वो थोड़ा फास्ट होती है, यानी कि अगर minoxidil आपको छः महीने में रिजल्ट देगा तो सीरम आपको कम से कम 9 से 12 महीने में रिजल्ट देगा। ये थोड़ा स्लो काम करता है, लेकिन minoxidil के अपने कुछ थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, क्योंकि ये ब्लड फ्लो को सर की तरफ भेजता है, इसीलिए हमारा हेयर रीग्रोथ होता है। लेकिन सीरम का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये आपके बालों को थोड़ा शाइनी बनाता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये बहुत स्लो प्रोसेस में काम करता है। minoxidil अगर आप यूज़ करना छोड़ देंगे तो आपके जो बाल हैं वो दो से तीन महीने के अंदर वापस झड़ना शुरू हो जाएंगे, बहुत तेज़ी से झड़ना शुरू हो जाएंगे। तो इसको आपको लाइफ टाइम लगाना होता है। लेकिन hair Serum के साथ ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप hair Serum लगाते हैं और उसके बाद छोड़ भी देते हैं लगाना, तो इससे जो ग्रोथ होती है बालों की, एक तो वो स्लो होगी, देर से आएंगे, लेकिन वो कहीं जाएंगे नहीं। देखिए, पचास सौ बालों का टूटना झड़ना ये बहुत आम बात है। इसको डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि ज़रूरी नहीं कि अगर आपके पचास सौ बाल झड़ रहे हैं तो कोई बहुत सीरियस प्रॉब्लम है, लेकिन उससे ऊपर जब बाल टूटते झड़ते हैं, ख़ास तौर से दो सौ से ऊपर अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, तो फिर बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है। आपको अपने हेयर एक्सपर्ट से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। मैं यहाँ पर किसी भी प्रोडक्ट का को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। आप एक्सगेन की जगह कोई भी सीरम ले लीजिए, minoxidil एफ मोर मोर का जो एफ फाइव है, इसके अलावा कोई भी minoxidil ले लीजिए। मैं सिर्फ आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ कि minoxidil का प्रयोग क्या है और सीरम का प्रयोग क्या है। hair Serum और minoxidil दोनों बाल उगाते हैं। minoxidil फास्ट रीग्रोथ लाता है, hair Serum थोड़ा स्लो काम करता है। इससे आए हुए बाल अगर आप minoxidil लगाना छोड़ देते हैं तो वापस चले जाते हैं, इससे आए हुए बाल नहीं जाते हैं, लेकिन ये बहुत देर से रिजल्ट देता है। और इससे जो बाल हैं वो थोड़ा शाइनी और लाइट आप फील करेंगे। इसको लगाने के बाद बाल थोड़े से रूखे हो जाते हैं। इसको लगाकर आप दिन में कहीं भी ऑफिस वगैरह भी जा सकते हैं, लेकिन minoxidil अगर आप शाम के टाइम में लगाते हैं सात आठ बजे, फिर उसके बाद दस ग्यारह बजे सो जाते हैं, अगले दिन सुबह उठ के शैम्पू करके आप अपने ऑफिस जा सकते हैं। क्योंकि इसको लगाने के बाद एक थोड़ा सा प्रॉब्लम ये आता है कि आपकी स्कैल्प में हल्का सा इचिंग हो सकता है, बाल रूखे हो सकते हैं। लेकिन इसका भी एक उपाय है कि अगर बाल रूखे हो जाते हैं तो आप दो तीन ड्रॉप कोकोनट ऑयल के अपने हाथों पर अच्छे से रगड़ लीजिए और ऊपर ऊपर बालों पर आप उसे लगा सकते हैं, तो उससे आपके बाल रूखे और बेजान नहीं लगेंगे। तो चलिए, आपकी मर्ज़ी है कि आपको किस तरफ जाना है, minoxidil की तरफ जाना है या hair Serum की तरफ जाना है। minoxidil भी वही काम करता है, hair Serum भी वही काम करता है। ये थोड़ा फास्ट काम करता है, ये थोड़ा स्लो काम करता है। इससे आए हुए बाल इसको छोड़ने पर चले जाते हैं, इससे आए हुए बाल इसको छोड़ने पर नहीं जाते हैं, बस इतना ही फ़र्क है। अब इट्स अप टू यू कि आपको किस तरीके से कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करना है। कोई भी प्रोडक्ट लो, कोई भी कंपनी का लो, लेकिन एक बार अपने हेयर एक्सपर्ट से ज़रूर सलाह लीजिए। Thank you so much guys, take care, bye bye.